नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Kashmir के 1947-48 वॉर के बारे में। इसको लेकर कुछ इंपॉर्टेंट खुलासे हुए हैं रॉय bucher papers. तो ये रॉय bucher papers रिलीज हुए हैं, Guardian न्यूज़पेपर ने इसके बारे में न्यूज़ रिलीज करी है जो काफ़ी आश्चर्यजनक खुलासा है। ये कहता है कि Kashmir प्रोबेबली Jawaharlal Nehru से ज़्यादा एक आर्मी जनरल जिनका नाम था रॉय बुकर, शायद उनकी गलती थी। कितना सही है कितना गलत है, इसी के ऊपर हम चर्चा करेंगे आज इस वीडियो में। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी सालों से भारत की राजनीति में अक्सर ये कहा जाता है कि Jawaharlal Nehru was the person responsible for the Kashmir blunder. Of course he was the prime minister. जब भी देश में प्रधानमंत्री होते हैं तो अल्टीमेट जिम्मेदारी किसी भी देश के निर्णय की उन्हीं पर होती है। लेकिन क्या इसमें नेहरू की बहुत बड़ी स्ट्रेटेजिक डिफीट थी या नेहरू देख नहीं पाए, समझ नहीं पाए युद्ध के अंदर Pakistan किस तरह से आगे बढ़ रहा है? तो इन्हीं पॉइंट्स को ये रॉय bucher papers काफी डिटेल में एनालाइज करते हैं। आगे बढ़ने से पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आप लेक्चर्स के अपडेट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। यूके के Guardian न्यूज़पेपर ने खोजी पत्रकारिता करते हुए सीक्रेट bucher papers को एक्सेस किया है और उसमें यह बात सामने आई है कि ये पेपर्स साबित करते हैं कि Jawaharlal Nehru ने युद्ध में ceasefire किया था because उनके आर्मी जनरल ने उन्हें यह सुझाव दिया और वो युद्ध को कंटिन्यू करना चाहते थे, बट आर्मी के chief officer, top most officer ने खुद ने मना कर दिया कि आप ऐसा मत कीजिए and go for a ceasefire. अब ये रेलेवेंट क्यों है? रेलेवेंट इसीलिए है क्योंकि जब 2019 में आर्टिकल 370 को हटाया गया था तो उस समय भारत की रूलिंग पार्टी जो है इस वक्त बीजेपी एंड कई अन्य लोगों ने भी ये बात कही थी कि नेहरू का जो ब्लंडर है या नेहरू का इनजस्टिस है उसे ठीक कर दिया गया है, नेहरू की गलती को सुधार दिया गया है। हालांकि Kashmir मामला अभी भी Pakistan के साथ उलझा हुआ है, we have not resolved the Kashmir issue with Pakistan completely, but still ऐसा प्रतीत हुआ था कि ये एक कदम है आगे, शायद Kashmir में कुछ और मूवमेंट होंगे। लेकिन इन bucher papers ने सवाल खड़े किए हैं कि क्या सचमुच Kashmir एक बड़ा हिमालयन ब्लंडर था by the prime minister Jawaharlal Nehru. तो पहले तो थोड़ा बैकग्राउंड जान लेते हैं। तो Kashmir was a princely state, I am sure आप सभी को मालूम ही होगा, और Kashmir काफी बड़ा प्रिंसली स्टेट था। भारत Pakistan दोनों इसे अपने साथ जोड़ना चाहते थे। Kashmir के महाराजा इंडिपेंडेंट रहना चाहते थे। इसके ज़्यादा इतिहास के बारे में आप जानना चाहते हैं तो मेरे मॉडर्न हिस्ट्री के इस लेक्चर को देख सकते हैं, एल इलेवन, ये प्लेलिस्ट आपको चैनल पर सर्च करने पर मिल जाएगी। छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को Kashmir के महाराजा हरि सिंह ने इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन किया क्योंकि Kashmir रियासत पर Pakistan के कुछ कबीलाओं ने कबीलों ने हमला कर दिया था। अब ये कबीले ऑफकोर्स पाकिस्तानी आर्मी के द्वारा सपोर्टेड थे और कुछ हफ्ते बाद ये कबीले पीछे हट गए थे and it was Indian army fighting with the Pakistani army for the next one year. तो ये लड़ाई चलती है लगभग एक साल और तीन महीने तक, 1948 के दिसंबर महीने तक लड़ाई चलती है और एक जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को ceasefire agreement sign हो जाता है। तो इस एक साल और तीन चार महीने की लड़ाई में क्या भारत की स्थिति थी और किस तरह से Pakistan की आर्मी को या कबीलों को पीछे खदेड़ा गया, वो मैप्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो Pakistan का अटैक शुरू होता है यहाँ पर बाईस और तेईस अक्टूबर को यहाँ पर अटैक किया गया, जो आज के समय एरिया Pakistan के द्वारा ऑक्यूपाइड है। यहाँ से उरी से होते हुए Kashmir वैली में ट्राइब्समैन एंटर करते हैं और फिर इस अटैक से बचने के लिए हरि सिंह मदद मांगते हैं भारत सरकार से। भारत सरकार कहती है कि आप पहले इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन साइन करिए तब हम आपकी मदद करेंगे। ऐसा ही हुआ और India ने अपनी आर्मी भेजी और फिर ये लड़ाई एक साल तक और चलती है। लेकिन युद्ध को बीच में रोक देना कहां तक ठीक था?
क्या सचमुच ये नेहरू का ही बहुत बड़ा ब्लंडर था? ये बात थोड़ी बुकर पेपर से स्पष्ट होती है। देखिए, बुकर पेपर्स है क्या? भारत की आर्मी के अध्यक्ष थे general sir Francis Robert Roy Bucher और ये आर्मी के सेकंड कमांडर इन चीफ थे। अब आपके दिल में सवाल आ रहा होगा कि एक ब्रिटिश आदमी, ऑफकोर्स नाम ब्रिटिश जैसा ही साउंड कर रहा है, ये व्यक्ति इंडियन आर्मी को क्यों लीड कर रहा है? तो हाँ, ये एक बहुत ही अनोखी बात है हमारे इतिहास की कि हमने इंडिपेंडेंस के बाद तुरंत भारतीय आर्मी जनरल को आर्मी चीफ नहीं बनाया, क्योंकि ब्रिटिश ये चाहते थे जब बंटवारा हुआ कि आर्मी में धीरे धीरे बंटवारा हो, दोनों देशों के बीच में सामंजस्य बिठाकर आर्मी को डिवाइड कर दिया जाए, रिसोर्सेज को बांट दिया जाए, तो उसके लिए they wanted a British army general. तो इसीलिए 15 अगस्त से 31 दिसंबर तक लॉकहार्ट नाम के आर्मी जनरल भारत की आर्मी को लीड कर रहे थे। लेकिन उसके बाद डेफिनेटली भारतीय आर्मी जनरल बनना चाहिए था, लेकिन ये एक गलती रही सरकारों की कि रॉबर्ट बुकर को, एक ब्रिटिश अधिकारी को हमारा सेकंड आर्मी कमांडर बनाया गया। हालांकि ये गलती तुरंत 14 जनवरी को करेक्ट कर ली जाती है, right after the war ended, और के एम करियप्पा, जनरल करियप्पा जो आगे चलकर फील्ड मार्शल बनते हैं, ये भारत की आर्मी के लीडर बने and he was the person who was leading the war effort in Kashmir. तो देखिए, जैसे ही युद्ध विराम होता है जनवरी के पहले हफ्ते में, उसी के दो हफ्ते बाद ये आर्मी जनरल भारतीय व्यक्ति बनाए जाते हैं। अब ये रॉय बुकर जो हैं, ये ऑफकोर्स एक ब्रिटिश व्यक्ति थे, कहीं ना कहीं इनका इंटरेस्ट भी ब्रिटिशर्स के साथ अलाइन करता था। अब इनके और प्रधानमंत्री के बीच में, यानी कि आर्मी चीफ और प्रधानमंत्री के बीच में क्या वार्तालाप हुआ, ये नेहरू मेमोरियल म्यूजियम और लाइब्रेरी में अभी तक रखा गया था। ये पत्राचार वहां पर ही डिपॉजिटेड है और अभी वो प्राइम मिनिस्टर म्यूजियम बनेगा। इस पर भी मैंने एक साल पहले वीडियो बनाया था, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो ये एन एम एम एल जो है, ये बहुत ही बड़ा एक म्यूजियम है और डिपॉजिटरी है जहां पर भारत की आज़ादी के बाद के कई इंपॉर्टेंट दस्तावेज रखे हुए हैं। हालांकि ये जो बुकर पेपर्स है ये अभी तक क्लासिफाइड थे, इनको पब्लिकली डिस्क्लोज नहीं किया गया था किसी के रिसर्च के लिए, वरना अगर आप रेगुलर पत्राचार पढ़ने के लिए जा सकते हैं, वहां पर एक रिक्वेस्ट देकर कोई भी डॉक्यूमेंट्स को आप एक्सेस कर सकते हैं for research if you are working as a researcher. तो ऐसे ही एक एक्टिविस्ट है वेंकटेश नायक, उन्होंने कई बार अपील करी कि इन पेपर्स को डीक्लासीफाई किया जाए, लेकिन लाइब्रेरी ने मना कर दिया और लाइब्रेरी ने कहा कि पहले आप जाओ और भारत की सरकार से, to be very specific ministry of external affairs से जाकर परमिशन मांगो, क्योंकि इन पेपर्स के बाहर आने के कारण भारत के जो विदेशी नीति है उस पर कुछ इंपैक्ट आ सकता है। So go and ask the M E A. M E A ने ऑफकोर्स मना कर दिया कि ये पेपर क्लासीफाइड रहेंगे इन द नेशनल इंटरेस्ट। आमतौर पर भारत में 25 साल में कोई भी क्लासीफाइड डॉक्यूमेंट डीक्लासीफाई कर दिया जाता है नॉर्मली, लेकिन कुछ अगर बहुत ही एक्सेप्शनल केस है तो उसमें नहीं किया जाता है। लेकिन ब्रिटिश अखबार गार्जियन ने कहीं से तो इन अख-, इन रिसर्च पेपर्स को एक्सेस कर लिया है एंड they have said कि हमने इन पेपर्स को देखा है और भारत सरकार से रिक्वेस्ट भी करी है कि आप इसे ओपन कर दीजिए, और इसके बेसिस पर इन्होंने कई सारे आर्टिकल्स अभी लास्ट वीक में रिलीज किए हैं। तो गार्जियन की इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है, उन्होंने कहा कि नेहरू को पूरी तरह से पता था कि मिलिट्री डेवलपमेंट्स Kashmir में क्या चल रहे हैं। Pakistan पूरी प्लानिंग में था कि यूएस और यूके की मदद लेकर भारत को युद्ध में हरा दे। यूएस यूके क्यों Pakistan को सपोर्ट करते? क्योंकि उन्हें यूएसएसआर के खिलाफ, सोवियत यूनियन के खिलाफ दक्षिण एशिया में एक मजबूत पार्टनर चाहिए था, जो भारत तो मिलने से रहा, क्योंकि भारत शुरुआत से ही कह रहा था कि हम किसी एक पर्टिकुलर देश के साथ अलाइन नहीं होंगे, तो इसलिए उन्होंने Pakistan को अपनी तरफ करा और ज्योग्राफिकली भी Pakistan उनके लिए ज़्यादा फायदेमंद था because it had access to Soviet Union, closer access to Soviet Union. तो इसीलिए यूएस और यूके Pakistan की तरफदारी करते हैं and they were planning to attack India, ऐसा इस पत्राचार में कहा गया है। इनफैक्ट नेहरू वांटेड कि हम Kashmir को पूरा आज़ाद करवाएं, आर्मी को लड़ाई रोकनी नहीं चाहिए, आर्मी शुड पुश बैक, और धीरे धीरे ये पीछे खदेलते हुए पूरा गिलगिट बल्तिस्तान और जो आज का बारामुल्ला से आगे वाला जो पूरा एरिया है, मुजफ्फराबाद एरिया ऑफ Kashmir, उसको पूरी तरह से भारत के कंट्रोल में लाया जाए, जैसा ओरिजिनली Kashmir रियासत में था। लेकिन रॉय बुकर ने 28 नवंबर 1948, यानी कि युद्ध शुरू होने के एक साल और एक महीने बाद, अपने प्रधानमंत्री को पत्र लिखा और कहा कि ओवरऑल मिलिट्री डिसीजन अब पॉसिबल नहीं है, मिलिट्री तौर पर आप इस युद्ध को नहीं जीत सकते, हमारे आर्मी के जो जवान हैं वो थोड़ा सा थक चुके हैं, जूनियर लीडर्स को ट्रेनिंग की कमी है और टायर्डनेस और एन्यूई है। एन्यूई मतलब ऐसा होता है कि एक फटीग की भावना जिसमें आप अपने भविष्य को तय मानकर चल रहे हैं। तो ये इंफॉर्मेशन आर्मी चीफ देते हैं। अब ये कितनी सच है, कितना रॉय बुकर का इसमें बायस है, ये जानना बहुत ही मुश्किल है। प्रोबेबली रॉय बुकर शायद ब्रिटिश सरकार के कहने पर इस तरह से कर रहे थे, वी डोंट नो, हो सकता है उन्होंने दबाव बनाया हो, लेकिन ये बात जरूर तय है कि 28 नवंबर को ये पत्र जाता है प्रधानमंत्री को और उसमें साफ लिखा हुआ है कि हमारे आर्मी के जवान को छुट्टी चाहिए, ट्रेनिंग की जरूरत है और हमारे पास इतने रिजर्व्स भी नहीं है, we need to vitalise our army attack, और इसीलिए हम बहुत ज़्यादा Pakistan की आर्मी को खदेड़ नहीं सकते। अब नेहरू ने इस चिट्ठी के जवाब में रॉय बुकर को लिखा कि आप ये कैसे कह सकते हो कि हम Pakistan से लड़ नहीं सकते, क्या आपको मालूम नहीं है कि अगर हमने Pakistan को पीछे नहीं खदेड़ा तो दो हफ्तों के अंदर हमारे पास ये इंटेल है कि हमारे ऊपर बॉम्ब से हमला होगा, यानी कि Pakistan हवाई पट्टियां बनाकर Kashmir के अलग-अलग शहरों पर, जम्मू वाले रीजन पर हमला कर सकता है and it could bomb other Indian cities as well. और Pakistan ऑलरेडी सड़कें बना रहा था, जो एरिया उसके कंट्रोल में थे उनमें रोड्स बनाई जा रही थी ताकि मिलिट्री इक्विपमेंट को आगे बढ़ाया जा सके। और ये सब चल रहा है 1948 के एंड में। हालांकि भारत की सेनाएं धीरे-धीरे Pakistan को पीछे खदेड़ रही हैं और कुछ बैटल्स अभी-अभी हुई हैं, जैसे कि battle of Zojila pass which was a very crucial battle, इससे हमारा लद्दाख का एक्सेस फिर से भारत के पास आता है। तो ये लड़ाइयाँ यहाँ पर चल रही हैं, उस समय ये सब पत्राचार चल रहा है। तो नेहरू के लेटर के जवाब में रॉय बुकर ने एक और चिट्ठी लिखी, डेट याद रखिए 23 दिसंबर 1948। इसमें ये साफ तौर पर लिख देते हैं, it is clear to me that we can not rely on Pakistan remaining on the defensive, Pakistan पीछे नहीं हटेगा, Pakistan अटैक करेगा, वो अटैक करेगा तो हम अटैक को रिपेल करने की स्थिति में नहीं है। In the event of Pakistan continuing the persistent shelling and offensive operation and are not being able to check this there, there is every likelihood of war taking place with Pakistan. अब एक्चुअली में उस समय Pakistan ने ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किया था कि हम भारत के साथ युद्ध कर रहे हैं, वो तो यही कह रहे थे कि हम ट्राइब्समैन के, ट्राइब्समैन युद्ध कर रहे हैं भारत के साथ। तो यहाँ पर रॉय बुकर कहते हैं कि अगर हमने Pakistan के इन कबीलों पर और हमला किया तो Pakistan ऑफिशियली युद्ध की घोषणा कर कर और एफर्ट अपना बढ़ा देगा। तो दिसंबर के आखिरी हफ्ते में रॉय बुकर ने एक तरह से स्पष्ट कह दिया कि भाई साहब हमारी आर्मी लड़ने के फेवर में नहीं है, हमारे जवान लड़ नहीं सकते, आप डिप्लोमेसी से बात करिए, आप यूएन में जाइए। तो इन्होंने ही यूएन में जाने का दबाव बनाया और रॉय बुकर के सुझाव पर ही ये माना गया कि Jawaharlal Nehru जाते हैं यूनाइटेड नेशंस, जहां उन्हें उम्मीद थी कि न्याय होगा, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि दुनिया दो हिस्सों में बट चुकी है, सोवियत यूनियन और यूएसए, और ये अपने अपने फायदे की सोच रहे हैं and they will side with Pakistan in the UN. तो मिलिट्री फटीग सबसे बड़ा रीजन था, यानी कि आर्मी लड़ के थक चुकी है, इंडियन ट्रूप्स थक चुके हैं, ऐसा रॉय बुकर का मानना था और ये एडवाइस उन्होंने अपने प्रधानमंत्री को दी।
और ये एडवाइस के बेसिस पर हम यूनाइटेड नेशंस जाते हैं और वहाँ पर भारत के साथ न्याय नहीं होता है। वहाँ पर क्या हुआ वो आपको जानना है तो आप वीडियो देख लीजिए जो मैंने बनाया हुआ है आज़ादी के बारे में, उस पर भी आप जानकारी ले सकते हैं। कुल मिलाकर 28 दिसंबर वाले लेटर में ये साफ कहा है कि I am afraid we can not take military action to stop every road building operation, may I suggest a political approach. ये पॉलिटिकल अप्रोच दिसंबर के आखिरी हफ्ते में किया जाता है एंड फर्स्ट जनवरी 1949 को सीज फायर ऑर्गेनाइज होता है बाय यूनाइटेड नेशंस और इसके 12-13 दिन बाद ही रॉय बुकर की छुट्टी कर दी जाती है and K M Cariappa is appointed as the chief of Indian army. तो रॉय बुकर की जो एडवाइस है वो Kashmir में पॉलिसी को काफ़ी इन्फ्लुएंस करती है, नेहरू की पॉलिसी को बहुत इन्फ्लुएंस करती है। इनफैक्ट बुकर की एडवाइस ये भी बताई जाती है कि उन्होंने ही Kashmir को स्पेशल स्टेटस देने का सुझाव नेहरू को दिया था। और नेहरू जो हैं उन्होंने 1952 में एक स्पीच में ये कहा भी था, I want to stress that it is only the people of Kashmir who can decide the future of Kashmir. लेकिन अब आज के समय में ये स्टेटमेंट रेलेवेंट नहीं है क्योंकि 1952 और 2022 के बीच में a lot of water has flown under the bridge. Pakistan कई बार हमले कर चुका है Kashmir पर, आतंकवाद को बढ़ावा दे चुका है एंड अब Kashmir जो Pakistan के कब्जे में है वहां के लोग भी नहीं चाहते कि Pakistan की सरकार यहाँ पर बनी रहे। Even they want independence from the Pakistani state. तो इसीलिए Pakistan का स्टांस आज इसके बेसिस पर नहीं हो सकता। अक्सर पाकिस्तानी डिप्लोमेट्स इस स्टेटमेंट को उठाते हैं लेकिन वो भूल जाते हैं कि ये 1952 का स्टेटमेंट है, ना कि 2022 का। इस पूरे मामले पर आपका क्या कहना है? क्योंकि देखिए फैक्ट्स मैंने आपके सामने प्रस्तुत कर दिए हैं, लेकिन इसका इन्फ्रेंस क्या हो सकता है, that is up to you. एक इन्फ्रेंस ये हो सकता है कि Jawaharlal Nehru को एक ब्रिटिश आर्मी जनरल की बातों पर इतना विश्वास नहीं करना चाहिए था। He should have talk to the subordinate army officers. हालांकि ये चेन ऑफ कमांड को तोड़ देता, लेकिन वो कर सकते थे चाहते तो। दूसरा ये कहना है कि नहीं, उन्हें अपने आर्मी चीफ की बात सुननी चाहिए थी क्योंकि रॉय बुकर एक बहुत ही प्रोफेशनल आर्मी ऑफिसर था। Of course he had a great decorated career in British army, तो वर्ल्ड वॉर टू में भी काफ़ी लड़ाई वगैरह उसने जीती थी, तो वो प्रोफेशनल था और उसकी बात को मानना चाहिए था as a professional army leader. लेकिन ये भारत के लिए एक ब्लंडर हो गया। अगर नेहरू अपनी चलाते या फिर रॉय बुकर को ओवर रूल कर देते तो शायद 1949 में भी लड़ाई कंटिन्यू रहती and probably India could have captured the entire area under the control of Kashmir today. पूरे जगह से Pakistan के जो कबीले और आर्मी का कब्जा किया हुआ Kashmir का हिस्सा है उसको वहां से खदेड़ा जा सकता था। इन दोनों में से हाइपोथेटिकली क्या सही है क्या गलत, we can never say. इतिहास जो है वो हाइपोथेटिकल में नहीं चलता है, वो रियलिटी में चलता है। तो आपकी राय इस टॉपिक पर ज़रूर नीचे दें। और अगर आप Pathfinder का PRELIMS क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक उसका नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। mahipal कोड इस्तेमाल करने पर आपको डिस्काउंट भी इसमें अवेलेबल होगा। कोई भी आपको डाउट है तो इस फोन नंबर पर कॉल करके कहिए, mahipal सर का लेक्चर देखकर कॉल कर रहा हूँ, वो आपको सारी जानकारी दे देंगे। यूपीएससी की तैयारी कैसे करनी है, कौन सा बैच है, कौन सा बेस्ट डिस्काउंट आपको मिल सकता है, सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। हमारे कॉम्प्रिहेंसिव कोर्सेज में आपको सिर्फ क्लासेज नहीं बल्कि अन्य बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलती है और कई टॉपर्स Unacademy के कोर्सेज से निकले हैं। You can watch their interviews yourself and check कि उनको कितना फ़ायदा Unacademy से हुआ। ईएमआई ऑप्शन पर सभी कोर्सेज हमारे अवेलेबल हैं और अगर आप देखें तो हमने एक स्पेशल डिस्काउंट भी अभी चालू कर रखा है जिसमें आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा। तो इस ऑफर को ना छोड़ें, इसका पूरा उपयोग उठाएं फॉर 23-24। और अभी एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है 16 मार्च से, इसमें भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ऑफलाइन नया बैच थर्ड अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। ईपीएफओ का course is also going to start soon. Thank you very much, have a great day.